हेलो फ्रेंड्स, knolege runner में आप सभी का स्वागत है। जीने का बस यही अंदाज रखो, जो तुम्हें ना समझे उसे नज़रअंदाज करो। दोस्तों, नकारात्मक सोच के लोगों से हमेशा दूर रहें। आज की कहानी बहुत ही प्रेरणास्पद है। एक बार एक गांव में स्कूल के कक्षा आठवीं के बच्चों में पहाड़ की चोटी पर चढ़कर वापस आने की शर्त लग गई। पांच बच्चे शर्त के लिए तैयार हो गए। जैसे ही बच्चों ने चढ़ना शुरू किया, नीचे खड़े अन्य बच्चे कहने लगे कि इतनी ऊंची पहाड़ी पर नहीं चढ़ा जा सकता, प्यास लग जाएगी, घने जंगल हैं, पत्थर बारिश में भीगे हुए हैं, फिसल जाओगे। सभी अपने अपने हाथ हिलाकर नीचे आने के लिए इशारा करने लगे। नीचे खड़े लोगों की बातें सुनकर चार बच्चों का मनोबल धीरे धीरे टूटने लगा और वे नीचे आने लगे। पांचवा बच्चा भी नीचे देखा और लगातार ऊपर चढ़ता रहा। सभी मना करते रहे, लेकिन वह ऊपर चढ़ता रहा। अंत में पहाड़ की चोटी में चढ़कर सकुशल वापस भी आ गया। यह देखकर बाकी नीचे खड़े सभी लोगों ने उसकी सफलता का राज जानना चाहा। पता चला कि वह बच्चा बहरा था। उसने बताया कि जब उसका मनोबल टूटने लगा था, तब उसने नीचे हाथ हिलाते लोगों को देखा। उसे लगा कि लोग ऊपर चढ़ने के लिए प्रोत्साहित कर रहे हैं और वह दुगने उत्साह के साथ चढ़ने लगा और अपनी मंजिल को प्राप्त करके शर्त जीत गया। तो दोस्तों, कामयाबी जितनी बड़ी रहेगी, संघर्ष भी उतना ही बड़ा होगा। इसलिए तब तक मत रुको जब तक कि मंजिल प्राप्त न हो जाए। मंजिल प्राप्त करते तक बहरे बने रहो। यह मत सोचो कि लोग क्या कहेंगे, सिर्फ यह सोचो कि मुझे क्या करना है। वैसे सकारात्मक सोच रखने वाले व्यक्ति आत्मविश्वास से भरपूर एवं जीवंत दिखाई देते हैं। उनका मानसिक स्तर सामान्य व्यक्तियों से उच्च तथा आशावान होता है।